तो जैसा कि आपको शुरू में देख के पता चल ही गया होगा कि आज की मेरी रेसिपी है zingy parcel. तो मैं हूँ मनीषा और मेरे channel the flavour of life में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे zingy parcel. आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कप मैदा लिया है और इसमें बीच में जगह बनाई है। जगह बना के मैंने वन फोर्थ कप कर्ड डाला है, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और one fourth teaspoon baking soda डाला है। साथ ही नमक डाला है और हाफ़ टी स्पून के बराबर चीनी डाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और फिर इसका हम डो लगाएँगे। इसका डो बिल्कुल सॉफ्टर साइड होना चाहिए, इसीलिए इसमें बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम डो लगाएँगे। बेसिकली जब हम बेकिंग का काम करते हैं तो जो हमारा ऑल पर्पस फ्लावर है, मतलब हमारा जो मैदा है, उसमें हमें ग्लूटेन पैदा करना होता है और ये ग्लूटेन तभी पैदा होता है जब हम इसे अच्छे से नीट करेंगे। मतलब कम से कम नीटिंग का जो टाइम होता है हमारा वो फाइव टू सेवन मिनट का होता है, तभी जा कर के एक परफेक्ट डो तैयार होता है और फिर उससे परफेक्ट बेकिंग हो पाती है। तो ये एक छोटी सी बारीकी थी जो हम हमेशा ध्यान रखते हैं और रखना चाहिए हमें बेकिंग में। तो ठीक है, मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके और उसका एक आटा लगा रही हूँ। देखिए, मैंने अभी तक इसमें ऑयल नहीं डाला है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा स्टिकी है। तो अब मैं इसमें ऑयल डालूँगी और ऑयल डालने के बाद इसे मसलना शुरू करूँगी। आप चाहें तो इसे प्लेटफॉर्म पे भी साफ करके प्लेटफॉर्म को उस पर भी अच्छे से नीट कर सकते हैं, और नहीं तो आप, मेरा बर्तन थोड़ा बड़ा है तो मैं इसमें ही नीट कर ले रही हूँ। अच्छे से हमें मसल मसल के पाँच से सात मिनट तक इसे गूँथना है। आ, मेरे हाथ में थोड़ा सा डो लग गया है जिससे मुझे गूँथने में दिक्कत हो रही है, तो मैं अभी अपने हाथ को साफ करके फिर इसे दोबारा नीट करूँगी। आप जितना अगर ये बहुत ज़्यादा चिपक रहा है तो आप ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल यूज़ करने में कोई लिमिटेशन नहीं है, थोड़ा थोड़ा करके ऑयल तब तक यूज़ कर सकते हैं जब तक इसका डो एकदम सॉफ्ट साइड रेडी ना हो जाए। पाँच से सात मिनट के बाद ये डो सॉफ्ट हो ही जाता है। उसके बाद हम इसको सेट होने के लिए दो से ढाई घंटे छोड़ देंगे। सेम चीज़ हम ईस्ट से भी बना सकते हैं, लेकिन ईस्ट हमेशा घर में अवेलेबल नहीं होता है, इस वजह से मैं दही का इस्तेमाल कर रही हूँ।
ठीक है, हमारा डो लगभग तैयार हो चुका है। देखिए, मैं पास से दिखाती हूँ, ये बिल्कुल स्मूथ हो चुका है। और अब मैं इसे रेस्ट होने के लिए रख दूँगी। ये बाहर से सूख न जाए, इसलिए बहुत हल्का सा ऑयल अप्लाई करूँगी और उसके बाद उसे सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। तब तक इसकी हम फीलिंग बनाते हैं। उसके लिए डेढ़ सौ ग्राम पनीर है जिसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। दो टमाटर है जिसे ग्रेट किया है, एक प्याज है, एक कैप्सिकम है जिसे फाइन चॉप किया है, स्वीट कॉर्न है, गार्लिक है, ऑर्गेनो, मिक्स्ड हर्ब और ग्रीन चिली है। आप चाहे तो चिली फ्लेक्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइए फीलिंग बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक पैन में मैंने एक टेबल स्पून बटर डाला है। जैसे ही बटर थोड़ा सा मेल्ट होता है, मैं यहाँ पे जो कटा हुआ लहसुन है वो ऐड करूँगी। उसके बाद उसमें हरी मिर्च ऐड करूँगी। सभी चीज़ों को बस उनका रॉ स्मेल जाने इतना ही भूनना है और उसके बाद ग्रेट किए हुए टमाटरों को ऐड करना है। आप चाहें तो टमाटर छोटे टुकड़ों में काट भी सकती हैं, लेकिन ग्रेट करने से ये होता है कि उसका छिलका निकल जाता है, तो इसलिए ग्रेट करना ठीक है। उसके बाद मैंने नमक डाला है और थोड़ा सा चीनी भी डाला है। टमाटरों का टेस्ट कभी-कभी खट्टा होता है तो इससे सभी चीज़ें बैलेंस हो जाती हैं। उसके बाद मैं इसका कलर थोड़ा अच्छा करने के लिए यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डालूँगी और फिर उसे अच्छे से मिक्स करके और एकदम टमाटरों का स्मेल निकल जाए तब तक हमें पकाना है। अगर आप को पनीर की फीलिंग नहीं पसंद है तो आप यहाँ पे आलू की फीलिंग भी बना सकते हैं। और अगर इतना तमाशा नहीं करना है तो आप सिंपल मैगी मसाला या घर में जो भी मसाले आपके पास अवेलेबल है वो भी डाल के आप कोई भी फीलिंग बना सकती हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाला है। बेकिंग पाउडर डालने से हाई फ्लेम पे कुकिंग होती है और टमाटरों का कलर बहुत अच्छा आता है। आप भी ज़रूर इस ट्रिक्स को ट्राई कीजिए। इसके बाद मैंने अपने प्याज डाले हैं और प्याज डालने के बाद मैंने कैप्सिकम डाला है। फिर सभी चीज़ों को भूनना है। थोड़ी देर भूनने के बाद कॉर्न को यहाँ पे मैंने ऐड किया है, उसे भी अच्छा सा मिक्स किया है। और उसके बाद जो मैंने डाला है यहाँ पे वो है मिक्स्ड हर्ब और ऑरिगेनो। ये थोड़ा जब भी हम डोमिनोज़ वगैरह में zingy parcel खाते हैं तो उसका टेस्ट इटालियन फ्लेवर में आता है, तो इसलिए मैंने भी इटालियन हर्ब्स यूज़ किए हैं। अगर आप नहीं चाहें तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, यह टोटली ऑप्शनल है। उसके बाद सभी चीज़ों को अच्छे से भून के सबसे लास्ट में मैंने पनीर ऐड किया है और पनीर को भी आ, सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स किया है ताकि सभी मसालों का टेस्ट पनीर में अच्छे से आ पाए। अगर आप पनीर के अलावा आलू ऐड करेंगे तो वो भी अच्छा लगता है सेम मसाला में, मतलब ऐसा ही मसाला सेम बना लें और पनीर के जगह पे आलू ऐड करें। देखिए बस हमारा फीलिंग तैयार हो गया है और अब मैं फीलिंग को ठंडा होने के लिए रख दूँगी, क्योंकि जब तक हमारी फीलिंग ठंडी नहीं होगी इसे हम भर नहीं पाएँगे। तो बस ये जब तक ठंडी हो रही है मैं अपना आटा दिखाती हूँ। देखिए हमारा आटा फूल गया है। अब इसे बहुत हल्के हाथों से नीट कर लें। हल्का हल्का नीट करने के बाद इसकी हम लोइयां तोड़ेंगे और हम इसकी रोटियां बनाएंगे। इस रोटी बनाने से पहले मैंने अपने ओवन को गर्म होने के लिए रख दिया। मतलब मेरा कढ़ाई है, इसमें मैंने नमक डाला है और एक स्टैंड डाल करके और ढक्कन लगा के उसे प्रीहीट के लिए रख दिया है। नमक का देखिए कलर कैसा हो चुका है। इससे पता चलता है कि मैं, मेरी बेकिंग कितनी ज़्यादा कढ़ाई में होती है। चलिए अब मैं zingy parcel बनाना सिखाती हूँ। इसके लिए सबसे पहले मैंने थोड़ा सा आटा लिया है सूखा और उसे, उसकी रोटियां बना रही हूँ। अगर आप यहाँ पे मक्के का आटा यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर होगा, मेरे पास नहीं था तो मैं मैदा से ही इसकी रोटियाँ बना रही हूँ। उसके बाद देखिए इसका शेप हमें कुछ इस तरह का बनाना है, क्योंकि इसका नाम ही है zingy parcel, तो इसे हमें थोड़े पार्सल के शेप में बनाने हैं। और मैंने सारे किनारों को मोड़ने के बाद अच्छे से पानी लगा के सील कर दिया है ताकि बेकिंग के समय ये खुल ना जाए। अब उस पर मैं अपना जो फीलिंग है उसको रखूँगी बीच में, बिल्कुल सेंटर में, और फिर तीनों किनारों को उठा करके और उसे ऊपर की तरफ मोड़ दूंगी। देखिए ये बन गया पार्सल। मैं दूसरा भी आपको बना करके दिखाती हूँ। इससे आपको समझने में आसानी होगी कि हमें उसका शेप कैसे बनाना है। रोटियों को बेलते समय बस एक ही बात का ध्यान रखना है हमें कि ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। बहुत ज़्यादा पतला बेलने से इसका वो टेक्सचर नहीं आ पाएगा, तो बस यही ध्यान रखना है। फिर से देखिए उसके तीनों किनारों को मोड़ करके मैंने पानी लगा के उसे सील किया और अपनी स्टफिंग को बिल्कुल बीच में रखा है। ज़्यादा स्टफिंग रखेंगे थोड़ा तो टेस्ट इसका अच्छा लगेगा। और बस उसके बाद सारे किनारों को मोड़ के लाके ऊपर में जॉइंट कर दिया है। बस बन गया हमारा zingy parcel. अब ये ढोकला प्लेट एक लिया है मैंने, आप कोई भी स्टील की प्लेट ले सकते हैं, बट मैं सजेस्ट करूँगी कि बेकिंग आप हमेशा एल्यूमिनियम प्लेट में करें, इससे चिपकता नहीं है और अच्छी बेकिंग होती है। तो ये मेरे पास एक ढोकला प्लेट था, उसे मैंने बहुत थोड़े से ऑयल के साथ ग्रीस किया है और अपने सारे zingy parcel को इस पे मैंने सेट किया है। सारे नहीं, मतलब चार, एक बार में चार ही आ सकता है इस प्लेट में, तो चार zingy parcel को मैं इस पे सेट करूंगी। और अब मैं थोड़ा सा इसके ऊपर मिल्क ब्रश करूँगी। मिल्क की ब्रशिंग करने से zingy parcel का कलर बहुत अच्छा आता है। आप इसकी जगह पे बटर की ब्रशिंग भी कर सकते हैं। और बस अच्छे से सभी जगह पे मिल्क को लगाने के बाद इसे मैं अपने प्री हीटेड अवन में रखूँगी। उसके बाद इसे मैं 25 मिनट के लिए बेक करूँगी। अगर आप बीच बीच में खोल के देख लीजिए, अगर इसका कलर आ गया अच्छा तो आप बीच में भी बंद कर सकते हैं। ये गैस की फ्लेम पे डिपेंड करता है, कभी कभी 30 से 35 मिनट का भी टाइम लग जाता है। बस मेरे zingy parcel रेडी हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, bye.